को लेकर। बाजार में जो एक्शन है जिसकी अभी हम बात भी कर रहे थे कमोडिटीज को लेकर, रूस और यूक्रेन के बीच तनाव के चलते कमोडिटी की कीमतों में जबरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। एक जल्दी से ताजा अपडेट ले लेते हैं, हमारे साथ जुड़ रही है नेहा आनंद। नेहा बताइए क्या हालचाल है कमोडिटी बाजार के?
सर सुबह से तो हम बता ही रहे हैं कि ब्रेंट, सोना, मेटल सब में यहाँ पर स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। क्विक अपडेट दे देती हूँ और फिर उसमें एक एक्सटेंशन भी है। ब्रेंट हम देख तो रहे हैं कि फ्रेश सात साल के हाइस पर चला गया है। हमने इसकी कीमतों को सत्तानवे डॉलर के पार निकलते हुए देखा है। घरेलू बाजार को भी इसका सहारा मिला है, रुपया कमजोर हुआ है, उसके चलते आप कह सकते हैं कि दोहरा सपोर्ट मिला है। सोने की अगर बात करें तो सुबह सुबह ही हमने देखा था 1914 डॉलर का स्तर इसने छुआ था, जो कि चौदह महीने बाद हमने वो लेवल छूते हुए देखा और अभी भी हम देख रहे हैं कि नौ से दस महीने के हाइस के पास 1900 डॉलर के ऊपर बनाए हुए है, टिकाए हुए अपने आप को पचास हजार पांच सौ रुपए के पास घरेलू बाजार में trade हो रहा है। मेटल्स की अगर बात करें, एक बस आप कॉपर लेड को छोड़ दें, जो कि वैसे अगर देखा जाए तो कॉपर अपने रिकॉर्ड हाइज के पास ही कारोबार कर रहा है, क्योंकि इन्वेंट्रीज की जो किल्लत है वो अक्रॉस द बोर्ड बनी हुई है। लेकिन सबसे ज्यादा एक्शन में एल्यूमिनियम निकल है। मैं सुन भी रही थी कि आप भसीन सर, बग्गा सर से इस बारे में डिस्कशन कर रहे थे।
हम्म हम्म
इन्वेंट्रीज हैं वो बिल्कुल आधे से कम हो चुकी हैं और डर तो ऑफकोर्स इस बात का बना ही हुआ है दोनों मेटल्स में, क्योंकि रुसाल और नॉर्निकल ये दोनों बड़े दिग्गज प्रोड्यूसर्स में से आ जाते हैं। चाइना के बाहर एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर रुसाल है।
हम्म
हमने 2018 में ही देखा था जब प्रतिबंध लगे थे तो चंद दिनों के टाइम फ्रेम में एल्यूमिनियम की कीमतें 30 परसेंट भाग गई थी।
करेक्ट।
आज भी तेरह साढ़े तेरह साल की ऊंचाई पर है। निकल की बात करें दस ग्यारह साल की ऊंचाई पर है। सिर्फ यही नहीं, यहां पर तो तेजी हमें दिख ही रही है। आप AgriCommodities की बात कर ले, खाने के तेल, तिलहन, palm by the way record स्तर पर उसकी कीमतें चली गई हैं। एसएचएफई पे एक लाख इक्यासी हजार युआन प्रति टन पे उसकी कीमतें चली गई हैं। आप बीएमडी पाम की बात कर ले, छह हजार दो सौ सत्तर रिंगिट पर इसकी कीमतें चली गई हैं। तिलहन में सोयाबीन है, उसकी कीमतों में तेजी आई है। कॉर्न, मक्का, ये सात महीने की ऊंचाई पर चला गया है। वेदर कंसर्न्स ब्राजील में है, अर्जेंटीना में भी कंसर्न्स चल रहे हैं। और इसके साथ ही गेहूं की बात करें, क्योंकि ये भी RussiaUkraine से जुड़ा हुआ मामला है, उसके चलते हम देख रहे हैं कि क्योंकि बड़े एक्सपोर्टर्स में से आ जाता है, तो इस कारण से हम देख रहे हैं सर सबके बड़े हैं और खाने के तेल <laughs> सर हमारे मार्केट में भले ही फ्यूचर्स बहुत सारे बैन हो गए हों, लेकिन इन्फ्लेशन का खतरा हमारे लिए बहुत बड़ा है।
किसी के दाम घटे किसी के भी नहीं, सबके बढ़े ही, किसी के तो घटाओ।
तो खाने के तेल और कच्चा तेल ये जब जब महंगा होगा इंटरनेशनली, हमारे लिए भी ये कंसर्न की बात हो जाती है।
हम्म एक आध टैंकर मंगवा के रख लेना चाहिए सबके लिए।
<laughs> रख ही लेना।
<laughs> सीरियसली जिस हिसाब से, हाँ तब तो बड़ा
जब नेगेटिव हुआ था सर बड़ा मौका था स्टोरेज करके,
हाँ।
पहले स्टोर स्टोर करके रखा नहीं, हमारे पास कैपेसिटी नहीं थी, नहीं तो कर ही लेते हैं जिंदगी भर वहीं से <laughs> निकल जाता पेट्रोल डीजल।
वही निकल जाता सच में।
एनीवेज, लेकिन आप जबरदस्त कमोडिटीज के दामों में उछाल है और सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि दीप, पहले से ही 40 साल की हाईएस्ट लेवल की महंगाई अमेरिका में है, इसके ऊपर ये अमेरिका तो बैंड बच जाएगी, तो अमेरिका को भी चाहिए कि जल्दी से मामला निपटे, ज्यादा अकड़ दिखाएगा तो
जी बैंड बच जाएगी, करेक्ट।
उन्हें भी परेशानी हो।
हो गया इकोनॉमी का बंटाधार।
रूस ये जानता है सर, तभी तो
हाँ तभी वो तो रूस बहुत सही टाइम पे मतलब कमाल है पुतिन।
वो साइकिल का पूरा फ़ायदा उठाया उन्होंने।
हाँ पुतिन साहब भी गजब के आदमी है भाई साहब। बहुत दिमाग तगड़ा पाया है उस आदमी ने, है ना?
इंटेलिजेंस
इंटेलिजेंस में रहा है केजीबी में रहा है, क्या एथलीट है, क्या खेलते हैं वो तो मतलब सर्वगुण संपन्न टाइप के आदमी है बेसिकली है ना?
अलग ही लेवल।
बाकी एक्शन उनके जो भी हो उस पर नहीं, लेकिन एज ए पर्सन।
हाँ। हम्म।